हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो मैं चैनल नियूँ यर आने वाला है तो मैं आपके लिएक ऐसी रेसिपे लेकि आई हूँ केक की फ्रूट केक बहुत यमी होने वाला है बहुत टेस्टी लगता है और इस बहुत स्पैंजी बनता है तो चलिए आपके साथ शेयर करती हूं फ् बढ़ने कटोर पहले होग ए Ada 1000 चमाइधी चयोखे जाए पाल में आदा चमबच से मिला sixt निदो आदे हैं कि अच्छर नहीं तो कटोरो Pvd onlar अच्छी म्लाने के बाद यहां एक पाल आछेसे वा से अच्छे और मिलाने के बाद और के नigon पर-पको अच्छन ताकि यह सारी जो चीज़े डाली है ना वच्छे से मिल जाएं और अब डालूंग में एक चमस बैनिला एसेंस और छोटी बाली कटोरी आदा कटोरी दही और मेल्टेट एक कटोरी मखन तूटी फ्रूटी एक कटोरी भरकर यह कम जादा कर सकते हैं आपको नहीं पसन तो अच्छे लगती है और यह है ट्रूंग टेंप्रेचर पर ठिल्डा किया हुआ दूर बहुत करम नहीं होना चाहिए इस बैटर को हम इससे भूलेंगे यह हम आदर डालेंगे बैटर में अगर और जगत है को और डालेंगे और अच्छे से इसको मिलाते चाहिए अभी और च को तारे जो भी हमने डालेंगे पदर को मिलाना ही है इस तरह कर बैटर हम हो जाएगा इसमें हमें एक ग्लास दूद लगा है और अब हम लेंगे एक बैक्टिंग ट्रे इसमें लगा लोगी में घी थोड़ा सा अच्छे से खळा लेंगे घी को चाहर परत और थोड़ा से मे इसमें ट्रांसर करेंगे तो चिपकेगा भी नहीं जलेगा भी नहीं इस तरह से खळा लेंगे और जो हमारा बैटर है इसमें ट्रांसर कर लेंगे जारा अच्छे से निकाल लेते हैं कि अच्छे आए बहुत यमी लगता है इसे अच्छे आरही है तो बनने के बाद बहुत इच्छे आईगी फुस्पु गनिला एसेंस्स की बहुत अच्छे पुस्पु आती है और इसको अब टैप कर लेते हैं ताकि कोई बबल ना रहे इसमें इस तरीके से टैप करेंगे और अब जो बाटी वाला उबन होता है उसको मैं प्रीहिट कर लूँगी मैं इसी में बनाते हो पॉरस में बहुत ही यमी किक बनता है तो इसको दस मिट पहले प्रीहिट कर लिया था मैंने और मेडियम फ्लेम प्यार इसको अमेर को बेक कर निकली रखोंगी इसको थर्टी 35-40 मिनट तक इसको बेक कर लूँगी देखिए बेक हो चुका है एक बार इसको चेक कर लेते हैं एक नाइफ लेंगे नाइफ को अपन इसके अंदर डिप करके देख लेंगे कि इसमें चपक तो नीरा बैटर और कितना बढ़िया बनाए बल्कुल पी चपक नीरा और कितना अच्छा शिकाए है और अब इसको नीचे उतार लेते हैं इसको एजस को थोड़ा सा चाकू से अलका सा इसको घुमा लेंगे ताकि यह बार एजली निकल जाए इस तरीके से बहुत एजली निकल जाता है वसे और प्लेट को उपर इसको इस तरीकी से ट्रांस करना है कि बहुत गरम होता है ध्यान रहे हम जलना जाए हाथ पाथ कितना अच्छा कलर आए कितना बढ़िया बेग हुआ है इसा स्पॉंजी बनाएगे कुछ भी बहुत अच्छी आ रही है और अब इसकी गार्णेशन कर लेते हैं यह लिया है मैंने जुटेला और यह लिए तीन-चार पीस बनाना और बनाना की ठोड़ी नौटी पीस करने हैं और एक फोक से इसको इस तरह से डिप करना है और इसको इस तरह से निटाल लेंगी इस तरह से पोड़ करना उसकी बाद इसको रखना है फ्रिज के अंदर ताकि यह पूरा जी नौटेलास के उपर पक जाए और शेप में आजाए और अब लिए मैंने कीवी और कीवी के भी मोटे मोटे फ्लाइस के हैं मैंने बहुत पतले नीकरन इस तरह से मोटे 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 और इसको देना है फ्लावर का शेप फ्लावर का शेप की तरह से देंगी हमें इस तरह से लेखे एक एक पीस लेकर के और जिग जग जग करते हैं ने जिग जग जग के इस तरह के से काटेंगे ऐसे निकाला और ऐसे निकाला और ऐसे निकाला प्लॉवर आगले की संसे नें देखने में बहुत अछा लगता है देखके जो बच्चेज होते तो निकाता निकाता है कि अच्छी डेकोरेशन होती तो बच्चों को भी अच्छा लगता है आप और इस तरीके से हम लोवर की शेप देंगे, प्लॉवर की है को तियार कर लेंगे कितना संदों लग रहा है देखने में और इस तरीके से सारे जो कीवी हैं उनका स्टेप बना लेंगे और एक पेटमेंट को तियार कर लेंगे कि अच्छा लग रहा है और शापदानी से काटना है शेव देने के लिए देखिए गाइस कितने अच्छा लग रहा है इस तरह का शेव बनाना है और बहुत प्यारा लगेगा कि इतना अच्छा बनाएं सारी मैंने त्यार कर लिए बाउल के अंदर आप दूसरी फूर्स भी ले सकते हैं स्ट्रोबेड़ी विगरा वह भी अच्छा लगते हैं वह आपके पास अवेलेवल हो अब बनाएंगे हम की देर सो ग्राम के आसपास रहे लेते हैं बटर बटर क करीब 500 ग्राम के करें मरने लिया है वटर को हम जब चलाएंगे ना इसकी एक ट्रीक है कि इसको कांटिविस नहीं चलाना इसको दी वे दीवे एक बार चलाया मैंक्सी थोड़े आफ कर दी लगादार मिक्सी चलाते है तो क्या होता है कि मैल्ट बटर मैल्ट होने लग जाता इस तरह किसे हम इसको क्रियार कर लेंगे इस तरह से चलाते जाएंगे इसके हमारी क्रीम है तियार हो जाएगी अब मैने एक बार चला लिया तो आप में टालों में चार से पांच छम्मज टीजियू हीम शक्कर आप अपने शाब से कम या ज्यादा मीठा चाते हैं इस वह जादा लंबाद नीचलाना हलका से चला करके यह मेरी होगी आइसिंग क्रीम है यह राड़ी हो गई हम इसको एक ट्रांसर में बाउल ट्रांसर करें लूगी बाउल में इतनी अच्छी बनी है देखिए हम घर पे जो हम मार्केट से लेकर आते हैं जो देखो घर पे आम बनाये अच्छी तो रहती है अब प्योड चीज मिल जाती है इस तरीके से हम बना सकते है घर पर इजीली और अब यह मेरा केक बेसे स्प्रेट कर लोगी और साइड में इसको इसी क्रीम में मैंने न्यूटेला मिक्स करके जो साइड के जिसे से इसको मैंने कबर किया था और इसको तोड़ा उसी में से बचा लोगी मैं इसको कबर कर लेते हैं पर फेला लेंगे क्रेम को मुझे एक कोट करना है और बागी की मैं यूटला मिला करके साइड से चोकलेट में जो फ्लेवर देना है वह से आजएगा वह बहुत अच्छे से कवर हो जाएगा यह देखिए मैंने साइड में कवर कर लिया और इसको कर बनाने के लिए मैं इन दाले है कलरफुल और बहुत प्यारा कलर आ रहा है इसमें संदर लग रहा है बच्चों को इस तरह से जो डिफ्रेंट्स कलर होते हैं कलरफुल चीजें बहुत प्यारी लगती है इस तरीके से हम पुराज को कवर कर लेंगे जैम से इस मैंने फ्लावर बनाए हैं तो आटी के अधर यह इस के लिपने से प्यारा के सावट मैच कर रहे हैँ सारी फ्लावर लगा लोंगी कितना ऑनला है लगाने के पार or मैंने बनाना में रखेंट हैं करने के लिए उसे साइड में लगातूंगे और इस तरह से हैं ट्राइब इतना प्यारा लग रहा है आप भी बनाई यह कि आपको मेरी रेचिप अच्छे लगई है तो लाइक की जिगा शेयर की जिगा सब्सक्राइब करें